आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। प्यारे बच्चों, आपने पिछली कक्षाओं में विभाजन के बारे में पढ़ा था, तो आइए आज इस वीडियो में हम जानें कि विभाजन कैसे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका यानी कि यूक्लिड्स डिवीजन लेमा से संबंधित है। हमारे पास उनसठ चॉकलेट्स व तीन डिब्बे हैं। इन डिब्बों में बराबर बराबर चॉकलेट रखनी है। क्या आप इन डिब्बों में बराबर बराबर चॉकलेट रख सकते हैं? शाबाश! हमने देखा कि प्रत्येक डिब्बे में 19 चॉकलेट्स को रख दिया जाता है, जबकि दो चॉकलेट शेष रह जाती हैं। जरा सोचिए, क्या अब आप इसे साधारण भाग विधि से हल कर सकते हैं? बिल्कुल सही। हल करने पर हमें भागफल 19 व शेषफल 2 प्राप्त होता है, जहां तीन भाजक व उनसठ भाज्य हैं। यदि अब उन्हीं चॉकलेट्स को तीन के जगह पांच डिब्बों में बराबर बराबर रखनी है तो बताइए क्या करेंगे? शाबाश! अब हमारे पास प्रत्येक डिब्बे में ग्यारह ग्यारह चॉकलेट्स हैं, जबकि चार चॉकलेट अभी भी शेष रह जाती हैं, जिसे हम इस प्रकार दर्शाते हैं। इसी प्रकार यदि डिब्बों की संख्या बढ़ाकर सात कर दी जाए तो हम देखते हैं कि प्रत्येक डिब्बे में आठ आठ चॉकलेट्स आती हैं, जबकि तीन चॉकलेट बाकी रह जाती हैं, जिसे हम इस प्रकार दर्शाते हैं। उपर्युक्त तीनों स्थितियों में हमने देखा कि भाज्य व भाजक दोनों ही धनात्मक पूर्ण संख्याएँ हैं, जहां भाज्य उनसठ को भाजक तीन, पाँच, सात से भाग देने पर शेषफल दो, चार, तीन बचता है। ध्यान से देखने पर हमें ज्ञात होता है कि तीनों स्थितियों में शेषफल भाजक से छोटा है।
जहाँ हम भाज्य को a, भाजक को b, भागफल को q से तथा शेष फल को r से प्रदर्शित करते हैं। उपर्युक्त स्थितियों में दो धनात्मक पूर्णांक a व b दिखते हैं, जहाँ a b से बड़ा है और ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएँ q और r विद्यमान हैं। विभाजन करने पर शेषफल r प्राप्त होता है, जो b से छोटा या शून्य हो सकता है, जिससे हम कह सकते हैं कि a बराबर है b गुणा q जमा r के, जिसे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका यानी कि यूक्लिड्स डिवीजन लेमा कहा जाता है। आज हमने इस वीडियो में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के बारे में अध्ययन किया। अगली वीडियो में हम इसके प्रयोग से महत्तम समापवर्तक यानी कि HCF ज्ञात करना सीखेंगे। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। हमने अपनी पिछली वीडियो में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के बारे में अध्ययन किया था। आज हम इस वीडियो में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के प्रयोग से HCF ज्ञात करना सीखेंगे। बताइए कि चॉकलेट P व चॉकलेट Q जिनकी संख्या क्रमशः 1215 और आठ सौ इक्यानवे है, एक बॉक्स में अधिकतम कितनी चॉकलेट रखी जा सकती हैं और उन्हें रखने के लिए कितने न्यूनतम बॉक्स की आवश्यकता होगी? इसका हल आप जांच और भूल विधि से भी कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ इसे एक क्रमबद्ध रूप से हल करेंगे, जिसके लिए हम दोनों तरह की चॉकलेट्स की संख्या का HCF यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ज्ञात करेंगे। इसके लिए हम यूक्लिड विभाजन प्रमेय का a बराबर b गुणा q जमा r का प्रयोग करेंगे। आइए मिलकर हल करने का प्रयास करते हैं। यहाँ 1215 बड़ा है आठ सौ इक्यानवे से। अब हम इन पर यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करेंगे, जिससे हमें ये मान प्राप्त होता है, क्योंकि शेष फल यानी कि रिमाइंडर शून्य के बराबर नहीं है, इसलिए हम भाजक यानी कि डिवाइजर आठ सौ इक्यानवे और शेष फल 324 को लेकर पुनः यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करेंगे।
जिससे हमें ये मान प्राप्त होगा। यहाँ भी शेषफल शून्य के बराबर नहीं है, इसलिए हम पुनः प्रमेयिका का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर हमें शेषफल शून्य प्राप्त हो जाता है, इसलिए प्रक्रिया यहीं समाप्त हो जाती है। और इस स्थिति में भाजक इक्यासी प्राप्त होता है, जो कि 1215 और आठ सौ इक्यानवे का एचसीएफ है। इसलिए चॉकलेट P व चॉकलेट Q से बॉक्स में अधिकतम इक्यासी चॉकलेट रखी जा सकती हैं। चूँकि हमें तो न्यूनतम बॉक्स की संख्या ज्ञात करनी है, तो क्या आप बता सकते हैं इसके लिए हमें क्या करना होगा? शाबाश! यदि चॉकलेट P और Q की संख्याओं में अधिकतम एक बॉक्स में आने वाली चॉकलेट की संख्याओं यानी कि इक्यासी का भाग देने पर जो भागफल हमें प्राप्त होता है, उनके योग की संख्या यानी कि 26 ही न्यूनतम बॉक्स की संख्याएँ होंगी। अतः चॉकलेट रखने के लिए हमें न्यूनतम 26 बॉक्स की आवश्यकता होगी। आइए अब यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका और यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम के बीच के अंतर को समझें। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका एक सिद्ध हुआ कथन होता है जिसका उपयोग किसी अन्य कथन को सिद्ध करने के लिए किया जा सकता है, जबकि एल्गोरिदम अच्छी तरह से परिभाषित चरणों की एक श्रृंखला है जो दो धनात्मक पूर्णांक संख्याओं a व b के एचसीएफ को प्राप्त करने के लिए उपयोग किया जाता है, जहां हम यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के कथन a बराबर b गुणा q जमा r को लागू करते हैं। इस वीडियो में आज हमने यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका पर आधारित उदाहरण देखा। अगली वीडियो में हम देखेंगे कि इस प्रकार के प्रश्नों को हल करते समय साधारणतः क्या गलतियां हो सकती हैं। इस वीडियो में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका पर आधारित उदाहरण देखा। अब हम देखेंगे कि ऐसे प्रश्नों को हल करते समय सामान्यतः क्या गलतियां हो सकती हैं।
एक दुकानदार के पास 1517 जूतों की और 902 चप्पलों की जोड़ियाँ हैं। वो इनको इस प्रकार डिब्बों में रखना चाहता है कि प्रत्येक डिब्बे में जोड़ियों की संख्या समान रहे। ऐसा करने के लिए प्रत्येक डिब्बे में कितनी जोड़ियाँ रखी जा सकती हैं? प्रश्न को हल करने के लिए वीडियो को रोकें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। चूँकि यहाँ जोड़ियों की समान संख्या ज्ञात करनी है, अर्थात इन दोनों की संख्या का HCF ज्ञात करना है, जिसके लिए हम यहाँ यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करते हैं। यहाँ 1517 बड़ा है 902 से, इसलिए A और B के मान रख हल करते हैं। यदि आपने विकल्प एक का चयन किया है तो ये अच्छी कोशिश है, परंतु यह गलत उत्तर है, क्योंकि जब आप यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करते हैं तब आप जल्दबाजी में भाजक यानी कि डिवाइजर के स्थान पर भाज्य यानी कि डिविडेंड को चुन लेते हैं, जिसके कारण आपका उत्तर गलत हो जाता है। यहाँ HCF ज्ञात करने के लिए हमने यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम यानी कि यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम का प्रयोग किया, जो कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका पर आधारित है। यदि आपने विकल्प दो का चयन किया है तो ये अच्छी कोशिश है, परंतु यह भी गलत उत्तर है, क्योंकि जब आप नए भाजक यानी कि डिवाइजर 902 और 615 को लेकर पुनः यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करते हैं तो शेष फल यानी कि रिमाइंडर ऋणात्मक प्राप्त करते हैं, जो कि सही नहीं है, क्योंकि प्रमेयिका में r का मान ऋणात्मक नहीं होता है, r शून्य से बड़ा या बराबर होता है। और इस प्रक्रिया में हमें शेष फल शून्य नहीं प्राप्त हो रहा, इस बात को भी हम नजरअंदाज कर देते हैं। और इसी कारण आप यहाँ एक हजार पंद्रह सौ सत्रह और 902 का HCF 615 मान लेते हैं, अतः जिसके कारण आपका उत्तर गलत हो जाता है। अगर आपने तीसरे विकल्प को चुना है तो ये सही है। HCF के लिए यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग कर इसे हल करते हैं। यहाँ 902 से 1517 बड़ा है। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका की प्रक्रिया को तब तक दोहराते हैं जब तक शेष फल शून्य प्राप्त न हो जाए।
यहाँ शेषफल शून्य प्राप्त हो जाता है, इसलिए प्रक्रिया यहीं समाप्त हो जाती है। क्योंकि इस स्थिति में भाजक 41 है, इसलिए 1517 और 902 का HCF 41 होगा, जिससे विकल्प तीन सही उत्तर है। तो उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा कि इस उदाहरण में तीसरा विकल्प क्यों सही है और बाकी दो क्यों गलत है। अध्यापक भी कक्षा में विद्यार्थियों की सूझबूझ का परीक्षण ऐसे ही कुछ उदाहरणों की मदद से कर सकते हैं। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। अपनी पिछली वीडियो में हमने यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, यानी कि यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा का अध्ययन किया। आज इस वीडियो में हम अंकगणित की आधारभूत प्रमेय, यानी कि the fundamental theorem of arithmetic का अध्ययन करेंगे। क्या आप इन संख्याओं को भाज्य, यानी कि कंपोजिट नंबर्स व अभाज्य संख्याओं, यानी कि प्राइम नंबर्स में अलग-अलग कर सकते हैं? संख्याओं को विभक्त करने के लिए वीडियो को रोकें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। उम्मीद है कि आपका उत्तर सही रहा होगा। अब यदि हम इनमें से किसी भी एक संख्या, माना 102 का चयन कर आगे बढ़ें, तो क्या आप 102 को उसके अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ़ प्राइम नंबर्स के रूप में लिख सकते हैं? 102 को अभाज्य गुणनखंड, यानी कि प्राइम फैक्टर्स 2, 3 व 17 के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं। शाबाश! अब यदि हम ध्यान दें तो देखेंगे कि अभाज्य संख्याओं यानी कि प्राइम नंबर्स को गुणा करके एक प्राकृत संख्या यानी कि नेचुरल नंबर प्राप्त कर सकते हैं। आइए इसको और विस्तार से देखते हैं। यदि अभाज्य संख्याओं का एक संग्रह यानी कि कलेक्शन ले और इनमें से कुछ या सभी संख्याओं को चाहे कितनी भी बार गुणा करें तो हमें प्रत्येक स्थिति में धनात्मक पूर्णांक यानी कि पॉजिटिव इंटीजर मिलता है।
अतः हम कह सकते हैं कि किसी भी धनात्मक पूर्णांक को अभाज्य संख्या यानी कि प्राइम नंबर्स की घातों यानी कि पावर्स के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं। क्या आप ऐसी कोई भाज्य संख्या यानी कि कंपोजिट नंबर सोच सकते हैं जिसको अभाज्य संख्याओं की घातों के गुणनफल के रूप में न लिखा जा सकता हो? आइए इसका उत्तर देने के लिए एक धनात्मक पूर्णांक माना एक लाख आठ हजार एक सौ आठ के गुणनखंड करते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि इस संख्या के गुणनखंड कैसे कर सकते हैं? बिल्कुल सही, हम गुणनखंड वृक्ष यानी कि फैक्टर ट्री के प्रयोग से गुणनखंड ज्ञात कर सकते हैं। इस तरह हम एक लाख आठ हजार एक सौ आठ को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में गुणनखंडित कर लेते हैं, जो अभाज्य संख्याओं के घातों के रूप में है। इससे आप क्या अनुमान लगा सकते हैं? इससे हम यह अनुमान लगा सकते हैं कि किसी भी भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं की घातों के गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है। और यदि अभाज्य संख्याओं के क्रम को छोड़ दिया जाए तो किसी भाज्य संख्या को अभाज्य संख्या की घातों के रूप में एक ही विधि में लिखा जा सकता है। आप भी कुछ ऐसी संख्याओं को लेकर इस तथ्य की जांच कर सकते हैं। यह एक सत्य कथन है जो पूर्णांकों के अध्ययन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यही कारण है कि इस कथन को अंकगणित की आधारभूत प्रमेय the fundamental theorem of arithmetic कहते हैं, जिसकी सबसे पहले उत्पत्ति यानी कि introduction sir Carl Friedrich Gauss ने की थी, जिसके अनुसार प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में व्यक्त यानी कि गुणनखंडित किया जा सकता है तथा यह गुणनखंड अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय होता है। आज इस वीडियो में हमने अंक गणित की आधारभूत प्रमेय यानी कि the fundamental theorem of arithmetic का अध्ययन किया। अगली वीडियो में हम इस प्रमेय का प्रयोग एचसीएफ व एलसीएम में देखेंगे।
आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। अपनी पिछली वीडियो में हमने अंकगणित की आधारभूत प्रमेय यानी कि the fundamental theorem of arithmetic का अध्ययन किया। आज इस वीडियो में हम इसके प्रयोग यानी कि एप्लीकेशंस का अध्ययन करेंगे। क्या आप 12 व 45 को उनके अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं? गुणनखंड करने के लिए वीडियो को रोकें और खुद प्रयास करें। शाबाश! यदि आपने भी यही अभाज्य गुणनखंड लिखे हैं तो आपका उत्तर सही है। तथा यदि कुछ और गुणनखंड लिखे हैं तो उत्तर गलत है, क्योंकि अंकगणित की आधारभूत प्रमेय की अद्वितीयता यानी कि the uniqueness of fundamental theorem of arithmetic यह तय करती है कि प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में व्यक्त यानी कि गुणनखंडित किया जा सकता है तथा यह गुणनखंडन अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय होता है। आइए अब 12 व 45 के अभाज्य गुणनखंडों पर चर्चा करते हैं। हम देख सकते हैं कि दोनों संख्याओं में उभयनिष्ठ यानी कि कॉमन गुणनखंड तीन है। इससे आप क्या समझते हैं? हम पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं कि दो धनात्मक संख्याओं के उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल को महत्तम समापवर्तक यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर HCF कहते हैं। साथ ही अगर हम देखें तो HCF की तरह लघुत्तम समापवर्त्य यानी कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल LCM भी ज्ञात कर सकते हैं, जो कि दोनों संख्याओं के प्रत्येक अभाज्य गुणनखंडों की सबसे बड़ी घात का गुणनफल यानी कि 12 व 45 का एलसीएम 180 होता है। आप यहाँ और क्या देखते हैं? क्या आप बता सकते हैं कि अगर हम 12 और 45 के HCF व LCM को गुणा करें तो हमें क्या मिलता है?
बिल्कुल सही, हमें 540 मिलेगा। ध्यान देने पर हम पाते हैं कि यह 12 व 45 के गुणनफल के बराबर है, जिसके आधार पर यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांकों माना a व b का गुणनफल तथा उनके HCF व LCM का गुणनफल समान होता है। अब प्रश्न यह आता है कि क्या ऐसा दो से अधिक संख्याओं के लिए भी संभव है? आइए इसकी जांच दो स्थितियों की सहायता से करते हैं। पहली स्थिति में तीन संख्याओं तथा दूसरी स्थिति में चार संख्याओं के HCF व LCM ज्ञात किए जा रहे हैं। हल करने पर आप पाएंगे कि संख्याओं का गुणनफल व उनके HCF तथा LCM का गुणनफल समान नहीं है। अतः हम कह सकते हैं कि यह कथन दो से अधिक धनात्मक पूर्णांकों के लिए मान्य नहीं है। इसकी जांच आप स्वयं किसी संख्या समूह को लेकर भी कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने अंक गणित की आधारभूत प्रमेय की सहायता से दो धनात्मक पूर्णांकों व उनके HCF तथा LCM के बीच संबंध के बारे में जाना। अगली वीडियो में हम इस पर आधारित कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने अंक गणित की आधारभूत प्रमेय यानी कि the fundamental theorem of arithmetic का अध्ययन किया। इस वीडियो में हम अंक गणित की आधारभूत प्रमेय पर आधारित कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे। क्या n के किसी मान के लिए सात की घात n संख्या का शून्य पर समाप्त होना संभव है? हम जानते हैं कि यदि कोई संख्या शून्य पर समाप्त होगी तो वह 10 से भाज्य यानी कि डिविजिबल होगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि यदि संख्या सात की घात n अंक शून्य पर समाप्त होगी तो वह 10 से भाज्य होगी, यानी कि सात की घात n के गुणनखंड में अभाज्य संख्याएं दो तथा पाँच आनी चाहिए। क्या ऐसा हो सकता है?
नहीं, ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि अगर हम सात के अभाज्य गुणनखंड देखें तो हमें सिर्फ़ एक और सात मिलता है। अंकगणित की आधारभूत प्रमेय की अद्वितीयता यह तय करती है कि सात के अभाज्य गुणनखंड करने पर एक और सात के अलावा और कोई अभाज्य गुणनखंड यानी कि दो व पाँच प्राप्त नहीं होगा, जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि ऐसी कोई प्राकृत संख्या नहीं है जिसके लिए सात की घात n अंक शून्य पर समाप्त होगी। आइए एक और उदाहरण देखते हैं। दो संख्याओं a व b के HCF व LCM क्रमशः इक्यावन तथा चार हज़ार तीन सौ पैंतीस हैं। यदि a बराबर 255 है तो b का मान ज्ञात कीजिए। क्या आप बता सकते हैं कि b का मान हम किस प्रकार ज्ञात कर सकते हैं? हमने अपनी पिछली वीडियो में सीखा था कि दो धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल व उनके HCF तथा LCM का गुणनफल हमेशा समान होता है। अब यदि इस प्रश्न में दिए गए इन मानों को हम इस सूत्र में प्रतिस्थापित कर हल करें तो? अतः b का मान आठ सौ सड़सठ होगा। आज इस वीडियो में हमने अंक गणित की आधारभूत प्रमेय पर आधारित उदाहरण तथा दो धनात्मक पूर्णांकों व उनके HCF LCM के बीच संबंध देखा। उम्मीद है कि आपको अंक गणित की आधारभूत प्रमेय व उसका प्रयोग अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। अपनी पिछली वीडियो में हमने अंक गणित की आधारभूत प्रमेय यानी कि the fundamental theorem of arithmetic का अध्ययन किया। आज हम अपरिमेय संख्याओं से संबंधित प्रमेय यानी कि theorems related to irrational numbers का अध्ययन करेंगे। आप सभी जानते हैं कि वास्तविक संख्याएँ परिमेय और अपरिमेय संख्याओं से मिलकर बनी होती हैं। प्यारे बच्चों, क्या तुम बता सकते हो कि इनमें से कौन सी संख्या परिमेय व कौन सी अपरिमेय है?
शाबाश! ये सभी संख्याएँ परिमेय हैं, क्योंकि इन्हें p बटा q के रूप में लिख सकते हैं। और बाकी सभी संख्याएँ अपरिमेय हैं, क्योंकि इन्हें p बटा q के रूप में नहीं लिख सकते। चलिए एक दिलचस्प तथ्य पर गौर किया जाए। आइए संख्या चौसठ को दो से भाग करते हैं। भाग करने पर हमें बत्तीस मिलता है। क्या आप बता सकते हैं चौसठ का वर्गमूल क्या होगा? बिल्कुल सही, यह आठ होगा। क्या आठ दो से भाज्य है? जी हाँ, आठ को दो से भाग करने पर चार प्राप्त होता है। ऐसा ही यदि हम और संख्याओं के साथ करें तो आप क्या देखते हैं? इन उदाहरणों के आधार पर हम किसी धनात्मक पूर्णांक माना a के लिए हम कह सकते हैं कि यदि a की घात दो किसी अभाज्य संख्या माना b से भाज्य है तो संख्या a भी b से भाज्य होगी। आइए आगे बढ़ते हुए वर्गमूल सात जो कि अपरिमेय संख्या है पर विचार करते हैं। मान लेते हैं कि वर्गमूल सात परिमेय संख्या है। अतः हम दो पूर्णांक a और b ऐसे प्राप्त कर सकते हैं कि वर्गमूल सात बराबर a बटा b हो और b शून्य के बराबर नहीं हो। मान लीजिए कि a और b में एक के अतिरिक्त कोई अन्य उभयनिष्ठ गुणनखंड यानी कि कॉमन फैक्टर नहीं है, जहां a और b सह अभाज्य यानी कि को प्राइम है। दोनों पक्षों का वर्ग कर इसे पुनर्व्यवस्थित यानी कि रीअरेंज करने से हमें सात बी की घात दो बराबर ए की घात दो प्राप्त होता है। इसका अर्थ है कि सात ए की घात दो को विभाजित करता है, इसलिए सात ए को भी विभाजित करेगा। मान लेते हैं जब हम a को सात से विभाजित करते हैं तब हमें भागफल के रूप में c प्राप्त होता है, जहां c पूर्णांक है। A का मान समीकरण एक में हल करने पर हमें b की घात दो बराबर सात गुणा c की घात दो प्राप्त होता है। इससे पता चलता है कि सात b की घात दो को विभाजित करता है, तब सात b को भी विभाजित करेगा। दी गई अपरिमेय संख्या वर्गमूल सात के अनुसार हमें यहाँ दो परिणाम मिलते हैं, जिससे हमें ज्ञात होता है कि a और b में कम से कम एक उभयनिष्ठ गुणनखंड यानी कि कॉमन फैक्टर सात है।
ध्यान दीजिए कि हमने माना था कि a और b में एक के अतिरिक्त अन्य कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। यहाँ उसका विपरीत या विरोधाभास यानी कि कॉन्ट्रडिक्शन प्राप्त होता है। यह विरोधाभास हमें इसलिए प्राप्त हुआ क्योंकि हमने एक गलत या त्रुटिपूर्ण कल्पना यानी कि इनकरेक्ट अजम्पशन कर ली है कि वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है। अतः हमें यह मालूम हो गया है कि वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है क्योंकि हमें a और b में कम से कम एक के अतिरिक्त अन्य उभयनिष्ठ गुणनखंड प्राप्त हुआ। आज हमने इस वीडियो में अपरिमेय संख्या से संबंधित प्रमेय यानी कि theorems related to irrational number के बारे में अध्ययन किया। अगली वीडियो में हम इससे संबंधित उदाहरण देखेंगे। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। हमने अपनी पिछली वीडियो में अपरिमेय संख्या से संबंधित प्रमेय यानी कि theorems related to irrational number के बारे में समझा था। अब हम इस पर आधारित उदाहरण देखेंगे। रिद्धि व निधि कक्षा में आपस में किसी बात को लेकर चर्चा कर रही थी। तभी अध्यापक आते हैं और चर्चा करने का कारण पूछते हैं। रिद्धि कहती है कि पाँच जमा वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है, जबकि निधि कहती है कि ये एक अपरिमेय संख्या है। अध्यापक उन दोनों से पाँच जमा वर्गमूल सात की परिमेय या अपरिमेय होने का कारण पूछते हैं। निधि मान लेते हैं कि पाँच जमा वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है, जिसे p बटा q के रूप में लिखते हैं, जहां p व q पूर्णांक संख्याएं हैं। समीकरण एक को पुनर्व्यवस्थित कर हमें वर्गमूल सात बराबर p घटा पाँच q बटा q मिलता है। चूँकि आपको याद होगा कि परिमेय संख्याओं का अंतर भी एक परिमेय संख्या ही होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि चूँकि p और q परिमेय संख्या है तो दाएं पक्ष में p घटा पाँच q बटा q भी एक परिमेय संख्या है तथा बाएं पक्ष में वर्गमूल सात है, जो कि अपरिमेय संख्या है।
परंतु यह असंभव है, क्योंकि अपरिमेय संख्या परिमेय संख्या के बराबर नहीं हो सकती। इसलिए निधि रिद्धि से कहती है कि हमने जो माना कि पाँच जमा वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है, यहाँ उसका विरोधाभास यानी कि कॉन्ट्रडिक्शन प्राप्त होता है। अतः हम कह सकते हैं कि पाँच जमा वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है। इस वीडियो में आज हमने अपरिमेय संख्या से संबंधित प्रमेय यानी कि theorems related to irrational number पर आधारित एक उदाहरण देखा। अगली वीडियो में हम देखेंगे कि इस प्रकार के प्रश्नों को हल करते समय साधारणतः क्या गलतियाँ हो सकती हैं। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने अपरिमेय संख्या से संबंधित प्रमेय यानी कि theorems related to irrational number पर आधारित दिलचस्प उदाहरण देखा। इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस प्रकार के प्रश्नों को हल करते हुए आमतौर पर क्या गलतियाँ हो सकती हैं। निम्न कथनों में से तीन वर्गमूल सत्रह के लिए कौन सा सत्य कथन है? प्रश्न को हल करने के लिए वीडियो को रोकें और हल करें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। आइए सबसे पहले मान लेते हैं कि तीन वर्गमूल सत्रह एक परिमेय संख्या है। अतः इसे हम निम्न प्रकार से लिखते हैं, जहाँ p व q सह अभाज्य यानी कि को प्राइम संख्याएँ हैं तथा p और q में एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड यानी कि कॉमन फैक्टर नहीं है। पुनः व्यवस्थित यानी कि रीअरेंज करने पर वर्गमूल सत्रह बराबर p बटा तीन q प्राप्त होता है। चूँकि आपको याद होगा कि परिमेय संख्याओं का विभाजन भी एक परिमेय संख्या ही होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि चूँकि p और q परिमेय संख्याएँ हैं तो दाएँ पक्ष p बटा तीन q भी परिमेय संख्या है, इसलिए वर्गमूल सत्रह भी परिमेय संख्या होगी। क्या आप वर्गमूल सत्रह को p बटा q के रूप में लिख सकते हैं?
जी नहीं, वर्गमूल सत्रह को p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सकता, अर्थात यह एक अपरिमेय संख्या है। यह विरोधाभास यानी कि कॉन्ट्रडिक्शन हमारी गलत कल्पना के कारण हुआ, क्योंकि हमने तीन वर्गमूल सत्रह एक परिमेय संख्या मानी थी, अतः तीन वर्गमूल सत्रह एक अपरिमेय संख्या होगी, इसलिए विकल्प दो सही उत्तर है। यदि आपने पहले विकल्प को चुना है तो ये अच्छी कोशिश है, परंतु यह गलत उत्तर है, क्योंकि आपने पुनर्व्यवस्थित करने के बाद वर्गमूल सत्रह बराबर p बटा तीन क्यू प्राप्त होने पर आपने निश्चित कर लिया कि दाएँ पक्ष में p और q पूर्णांक हैं, तो p बटा तीन q एक परिमेय संख्या होगी, इसलिए दाएँ पक्ष में वर्गमूल सत्रह भी परिमेय होगी। लेकिन आप भूल गए कि वर्गमूल सत्रह एक अपरिमेय संख्या है और कोई भी अपरिमेय संख्या किसी परिमेय संख्या के बराबर नहीं होगी, अतः जिसके कारण आपका उत्तर गलत हो जाता है। तो उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा कि इस उदाहरण में दूसरा विकल्प क्यों सही है और पहला विकल्प क्यों गलत है। अध्यापक भी कक्षा में विद्यार्थियों की सूझबूझ का परीक्षण ऐसे ही कुछ उदाहरणों की मदद से कर सकते हैं। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। अपनी पिछली वीडियो में हम परिमेय संख्याओं यानी कि रैशनल नंबर्स, अपरिमेय संख्याओं यानी कि इररेशनल नंबर्स तथा अपरिमेय संख्याओं पर आधारित प्रमेय का अध्ययन कर चुके हैं। अब हम परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार यानी कि decimal expansion of rational numbers पर चर्चा करेंगे। क्या आप इन परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार लिख सकते हैं? प्रयास करने के लिए वीडियो को रोकें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। क्या आप बता सकते हैं कि यहाँ हमने किस विधि का प्रयोग किया है? बिल्कुल सही, हमने यहाँ भाग विधि का प्रयोग किया है। इन दशमलव प्रसारों को देखकर आप क्या समझते हैं?
आपने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि किसी परिमेय संख्या p बटा q जहां q शून्य नहीं है का दशमलव प्रसार या तो सात यानी कि टर्मिनेटिंग होता है, जैसे कि यहाँ तैंतीस बटा आठ का दशमलव प्रसार सात है, या फिर असांत आवर्ती यानी कि नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होता है, जैसे कि यहाँ दो बटा ग्यारह का दशमलव प्रसार असांत आवर्ती है। अब प्रश्न आता है कि किसी परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार कैसा होगा, सात या असांत आवर्ती? ये जानने के लिए क्या हमेशा भाग विधि का प्रयोग करना होगा या हमारे पास कोई और भी तरीका है? आइए ये जानने के लिए इन दशमलव संख्याओं पर चर्चा करते हैं। आप देख सकते हैं कि इन सभी को ऐसी परिमेय संख्याओं के रूप में व्यक्त किया जा सकता है जिनका हर यानी कि डिनोमिनेटर 10 की कोई घात होगा। अब यदि अंश तथा हर को उनके अभाज्य गुणनखंडों यानी कि प्राइम फैक्टर्स के रूप में लिख हम उनके उभयनिष्ठ गुणनखंडों को काटें तो अब आप यहाँ क्या देख सकते हैं? हम यहाँ देख सकते हैं कि सभी वास्तविक संख्याओं जिनका दशमलव प्रसार सात है को एक p बटा q के रूप की परिमेय संख्या में लिख लिया है, जहां p तथा q सह अभाज्य यानी कि को प्राइम है और हर यानी कि q में केवल दो की घातें या पांच की घातें या दो तथा पांच दोनों की घातें हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि 10 के अभाज्य गुणनखंड केवल दो और पांच हैं, इसलिए 10 की घातें दो और पांच की घातों के रूप में ही होंगी। इसके आधार पर कहा जा सकता है x एक परिमेय संख्या है जिसका दशमलव प्रसार सात है, तब x को p बटा q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जहां p और q सह अभाज्य यानी कि को प्राइम है तथा q का अभाज्य गुणनखंड दो की घात n पांच की घात m के रूप का है, जहां n और m ऋणेतर यानी कि नॉन नेगेटिव पूर्णांक हैं। अब अगर हम इन परिमेय संख्याओं को देखें तो क्या आप बता सकते हैं इनका दशमलव प्रसार सांत होगा या असांत आवर्ती?
यदि भाग विधि द्वारा हल कर देखें तो पाते हैं कि पहली और दूसरी परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार सात तथा तीसरी और चौथी परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार असांत आवर्ती है। अगर हम इन परिमेय संख्याओं के अंश व हर के अभाज्य गुणनखंड कर उभयनिष्ठ गुणनखंडों को काटें तो आप देखेंगे कि सात दशमलव प्रसार वाले परिमेय संख्याओं के हर को दो की घात n, पाँच की घात m के रूप में लिखा जा सकता है, जबकि असांत दशमलव प्रसार वाले परिमेय संख्याओं के हर को इस रूप में नहीं लिखा जा सकता। अतः हम कह सकते हैं जो प्रमेय हमने अभी पढ़ी थी उसका विलोम भी सत्य है, जिसे औपचारिक रूप से हम इस प्रकार लिख सकते हैं। मान लीजिए x बराबर p बटा q एक परिमेय संख्या ऐसी है कि q दो की घात n पाँच की घात m के रूप का है, जहां n और m ऋणेतर यानी कि नॉन नेगेटिव पूर्णांक हैं, तब x का दशमलव प्रसार सात होगा। और यदि q दो की घात n पाँच की घात m के रूप का नहीं है तो परिमेय संख्या का असांत आवर्ती दशमलव प्रसार होगा। आज इस वीडियो में हमने परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार यानी कि decimal expansion of rational numbers पर चर्चा की। अगली वीडियो में हम इस पर आधारित उदाहरण देखेंगे। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार यानी कि decimal expansion of rational numbers पर चर्चा की। आज हम इस पर आधारित उदाहरण देखेंगे। यहाँ भाग विधि का प्रयोग किए बिना हमें बताना है कि किस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सांत है और किसका असांत आवर्ती है। क्या आप बता सकते हैं कि हम ये किस प्रकार पता लगा सकते हैं? वीडियो को रोकें और प्रश्न को हल करने का प्रयास करें। यदि हम इस पहली परिमेय संख्या के अंश व हर दोनों के गुणनखंड कर देखें तो पाते हैं कि हर दो की घात n पाँच की घात m के रूप का है।
हमने अपनी पिछली वीडियो में सीखा था कि किसी परिमेय संख्या p बटा q में यदि q दो की घात n पाँच की घात m के रूप का हो, जहां n और m ऋणेतर यानी कि नॉन नेगेटिव पूर्णांक हैं, तो परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सांत होता है। इस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सांत होगा। आइए अब दूसरी परिमेय संख्या ऋणात्मक सत्रह बटा पंद्रह पर चर्चा करते हैं, जिसके गुणनखंड करने पर हम देखते हैं कि इसका हर दो की घात n पाँच की घात m के रूप का नहीं है। आपको याद होगा कि किसी परिमेय संख्या p बटा q में यदि q दो की घात n पाँच की घात m के रूप का नहीं है तो परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार असांत आवर्ती होगा। इसी प्रकार हम बाकी परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार का भी पता लगा सकते हैं। अतः पहली, चौथी और पांचवी परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सांत होगा तथा दूसरी और तीसरी परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार असांत आवर्ती होगा। आज इस वीडियो में हमने परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार पर आधारित उदाहरण देखे। अगली वीडियो में हम वास्तविक संख्याओं पर आधारित दिलचस्प उदाहरण देखेंगे। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार पर आधारित कुछ उदाहरण देखे। इस वीडियो में हम वास्तविक संख्याओं यानी कि रियल नंबर्स पर आधारित कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे। आइए इन वास्तविक संख्याओं पर चर्चा करते हैं। आप इन संख्याओं को देखकर इनके बारे में क्या बता सकते हैं? ये सभी वास्तविक संख्याएं हैं और वास्तविक संख्याएं परिमेय तथा अपरिमेय संख्याओं से मिलकर बनती हैं। तो सबसे पहले यदि हम इन अपरिमेय संख्याओं पर गौर करें तो क्या आप बता सकते हैं कि इनका दशमलव प्रसार कैसा होगा? हम जानते हैं कि सभी अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार असांत अनावर्ती होता है।
आइए अब परिमेय संख्याओं की ओर बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए यदि हम इस संख्या के दशमलव प्रसार पर गौर करें तो हम देख सकते हैं कि संख्या के अंत में ये तीन बिंदु हमें बताते हैं कि दशमलव प्रसार अशांत है तथा दशमलव के बाद के अंकों आठ, तीन, चार, पाँच व छह की पुनरावर्ती हो रही है। अतः इस वास्तविक संख्या का दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होगा। इस संख्या को हम इस प्रकार दंड यानी कि बार लगाकर लिख सकते हैं। अंकों के ऊपर इस दंड से आप क्या समझते हैं? अंकों के ऊपर लगाया गया ये दंड अंकों के उस खंड को निरूपित करता है जिसकी पुनरावर्ती होती है। जैसे कि इस संख्या में अंकों दो व सात की हो रही है। अतः इस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होगा। अतः हम कह सकते हैं कि जिस संख्या में किसी अंक या अंकों के खंड के ऊपर ये दंड होता है, उनका दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होता है। अब अगर उनतीस बटा हजार पर गौर करें तो हम अपनी पिछली कक्षा के ज्ञान के आधार पर इसे सीधा शून्य दशमलव शून्य दो नौ लिख सकते हैं, या फिर अंश व हर के गुणनखंड कर पाते हैं कि हर यानी कि एक हजार दो की घात एन पाँच की घात एम के रूप का है। दोनों ही तरीकों से एक ही निष्कर्ष निकलता है कि इस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार शांत होगा, क्योंकि हमने सीखा था कि किसी परिमेय संख्या p बटा q में यदि q दो की घात n पाँच की घात m के रूप का हो तो परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार शांत होगा, और यदि q दो की घात n पाँच की घात m के रूप का नहीं है तो परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होगा, जैसे कि आप इस संख्या में देख सकते हैं। जो कुछ आपने आज सीखा और समझा उसकी सहायता से इस परिमेय संख्या के दशमलव प्रसार का स्वयं पता लगाएं। इस वीडियो में हमने वास्तविक संख्याओं, परिमेय संख्याओं तथा अपरिमेय संख्याओं की चर्चा की।